बारिश के मौसम में होने वाले आई फ्लू संक्रमण तेजी से फैल रहा है। अस्पतालों में इस संक्रमण से प्रभावित सैकड़ों मरीज आ रहे हैं। संक्रमण की चपेट में बच्चे से लेकर बड़े तक आ रहे हैं। छतरपुर जिले सहित आसपास के इलाकों में कंजक्टिवाइटिस संक्रमण दिनों दिन अपने पैर पसार रहा है। आपको बता दें कि आई फ्लू बारिश के मौसम में होने वाली एक आम समस्या है, जिसमें आंखों के सफेद हिस्से में संक्रमण हो जाता है। आई फ्लू के ज्यादातर मामले सर्दी खांसी वाले वायरस की वजह से बढ़ते हैं। इस संक्रमण के कारण आंखों में कीचड़ आता है, खुजली होती है। दिनों दिन जिला अस्पताल की ओपीडी में मरीजों की संख्या बढ़ रही है। पहले रोजाना सौ डेढ़ सौ मरीज पहुंचते थे, मगर आज रोजाना ढाई सौ से तीन सौ मरीज संक्रमण से ग्रसित पहुंच रहे हैं, जिसकी कुल संख्या 500 के ऊपर निकल चुकी है।
क्योंकि अभी जो ह्यूमिड और हॉट एनवायरनमेंट होता है, अभी उमस भी है, गर्मी भी है, तो इससे कंजक्टिवाइटिस ज़्यादा फैलती है और उसमें लोग बहुत सावधानी रखें, चश्मा लगा के रखें और आँखों के ड्रॉप डालते रहें नज़दीकी उप स्वास्थ्य केंद्र में, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जहाँ भी है जहाँ जाके और जिला अस्पताल तक जहाँ भी है उपचार कराएं, लापरवाही नहीं करें क्योंकि ये एक दूसरे को लगती है, इसलिए इसका बचाव भी बहुत आवश्यक है अपने अपने उपचार।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।